नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आप ही के YouTube channel Nifty and stock predictions में। दोस्तों कल के लिए देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कहाँ पे कामकाज कर सकते हैं। दोस्तों निफ्टी और बैंक निफ्टी पिछले कुछ दिनों से आपने देखा रहेगा तो बहुत ही वोलेटाइल हो चुके हैं। उसका रीज़न सबको पता है दोस्तों, आने वाले जो पार्लियामेंट के इलेक्शंस के रिजल्ट्स हैं उसके वजह से मार्केट बहुत ही वोलेटाइल हो चुका है। लेकिन इसमें क्या हो सकता है दोस्तों, पहली बात तो यहाँ पे आप देखोगे तो निफ्टी ने एक बहुत बड़ा लाइफ टाइम हाई लगाया था, तेईस हज़ार क्रॉस किया था, तेईस हज़ार एक सौ के आसपास निफ्टी ने हाई मारा था, जो कि हमने लास्ट टू लास्ट जितने भी वीडियोस बनाए उसमें एक लेवल दिया था दोस्तों twenty two thousand seven hundred to eight hundred. अगर twenty two thousand seven hundred seven hundred to eight hundred के ऊपर अगर निफ्टी निकलता है तो definitely twenty three thousand two hundred तक आना चाहिए, ये हमारा प्रेडिक्शन था। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो निफ्टी ने twenty three thousand one hundred and ten high लगा के वहाँ से रिवर्स हो चुका। दोस्तों प्रेडिक्ट करना मार्केट है on the basis of history, on the basis of experience, लेकिन एग्जैक्ट टू हंड्रेड आएगा क्या वो हमें भी पता नहीं था, एग्जैक्ट टॉप और बॉटम कोई कैप्चर नहीं कर सकता। तो लेकिन twenty three thousand level definitely fix था, निफ्टी ने ट्वेंटी थ्री थाउजेंड को रिस्पेक्ट किया, उसके बाद वापस एक हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम दिखने देखने को मिला और वहाँ से निफ्टी अभी आप देखोगे तो consecutively last three to four days हमें निफ्टी फॉल होते हुए दिख रहा है। दोस्तों यहाँ पे जो सेलिंग आया है यहाँ पे कहीं ना कहीं पैनिक आ चुका है। एक तो पैनिक आ चुका है, नहीं तो बड़े प्लेयर्स को पता है दोस्तों कि यहाँ पे वापिस बीजेपी की अगर सरकार आती है तो डेफिनेटली मार्केट ऊपर जाने वाला है। तो कहीं ना कहीं यहाँ से रिटेलर को निकाला जा रहा है और बड़े प्लेयर्स एंट्री कर रहे हैं अच्छे पोजीशन पे और अच्छे लेवल्स पे स्टॉक्स में। तो यहाँ पे हमें एक रीज़न ये हो सकता है। दूसरा रीज़न है दोस्तों, टेक्निकली आप देखोगे तो technically twenty three thousand sorry twenty two thousand eight hundred बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था, जो कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था। ये जो इम्पोर्टेंट लेवल था दोस्तों, अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो twenty two thousand five hundred आ सकता है। आज निफ्टी ने twenty two thousand five hundred भी दिखा दिया लेवल, और अभी हमारा लास्ट लेवल बचा है twenty two thousand three hundred. दोस्तों अगर twenty two thousand three hundred के नीचे अगर निफ्टी निकलता है तो यहाँ पे एक वापस एक सेलिंग देखने को मिल सकती है और वापस twenty one thousand eight hundred की तरफ निफ्टी जा सकता है।
तो दो, दोस्तों लेवल्स क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि लेवल्स के हिसाब से मार्केट काम करना है और हमें लेवल्स के हिसाब से हमारी पोजीशंस डिफाइन करनी है। हाँ, हमें बने रहना है या नहीं बने रहना है ये आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ दोस्तों, स्विंग में अगर आप काम कर रहे हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में अगर आप काम कर रहे हो स्टॉक्स में, तो डेफिनेटली आपको लेवल्स फॉलो करना चाहिए। मैंने बहुत जितने भी लास्ट वीडियो बनाए उसमें एक लेवल बताया था दोस्तों twenty one thousand eight hundred. जब तक twenty one thousand eight hundred break नहीं होता हम स्विंग की पोजीशंस होल्ड करेंगे, और उसी हिसाब से मार्केट ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार रिस्पेक्ट करके ऊपर की तरफ लास्ट इस बार twenty three thousand high लगाया हाई लगाया। लेकिन यहाँ पे हमें एक्सपेक्टेड था कि मार्केट ने twenty two thousand seven hundred के पास होल्ड करना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट था क्योंकि वो पहले रेजिस्टेंस था। और यहाँ पे आज क्या हुआ दोस्तों, पैनिक सिनेरियो कब क्रिएट होता है, यहाँ पे देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, एक घंटे का टाइम फ्रेम है, ये जो इम्पोर्टेंट लेवल था twenty two thousand eight hundred. अभी यहाँ पे आप देखोगे तो twenty two thousand eight hundred के नीचे ही गैप डाउन ओपन हुआ और एक घंटा मार्केट ने टाइम स्पेंड किया। हमारे एनालिसिस के हिसाब से इसने कंफर्मेशन भी दिया, वापस रिटेस्ट किया, वहाँ पे रिजेक्शन हुआ और नीचे आया, ओके, कल के दिन। और उसके बाद twenty two thousand eight hundred के नीचे ओपन होते ही आज का दिन भी पूरा सेलिंग में गया दोस्तों। आज तो गैप डाउन ओपन ही हुआ, लेकिन एक घंटे का टाइम फ्रेम जो इम्पोर्टेंट लेवल था twenty two thousand five six hundred twenty two हुआ और वहाँ से वापस एक अच्छी सेलिंग देखने को मिली twenty two thousand four hundred तक। तो यहाँ पे पिछले कहीं ना कहीं दिनों से सेलिंग का माहौल दिख रहा है। यहाँ पे कितने दिन तक हो सकता है दोस्तों, पहली बात तो हमारे हिसाब से अगर अगर आप चार्ट के हिसाब से आप देखोगे तो कहीं ना कहीं एक proper drop base drop rally बननी चाहिए। अगर मार्केट सच में बेयरिश जोन में जाना चाहता है तो ठीक है, यहाँ पे ड्रॉप हुआ, यहाँ पे कोई रिटेस्ट नहीं, उसके बाद कोई बेस नहीं, उसके बाद ड्रॉप। देखिए दोस्तों, पहले अगर मार्केट को ऊपर बढ़ना है तो एक राइज होता है, फिर उसके बाद एक कंसोलिडेशन, कुछ ना कुछ यहाँ पे आ, मार्केट होल्ड करता है, उसके बाद वापस एक राइज दिखाता है। वैसे अगर मार्केट को गिरना है तो गिरता है, उसके बाद एक कुछ ना कुछ बेस बनाता है, वापस गिरता है, वापस एक बेस बनाता है, वापस गिरता है। तो उस हिसाब से मार्केट का स्ट्रक्चर। लेकिन आप पिछले चार दिनों से देखोगे तो मार्केट गैप डाउन ओपन हो रहा है, रेड में क्लोज हो रहा है, गैप डाउन ओपन हो रहा है, रेड में क्लोज हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, यहाँ पे अच्छे स्टॉक्स में आपको वापस बाइंग करने की एक अपॉर्चुनिटी है कल, क्योंकि सैटरडे को Exit poll after six o'clock है। ओके, तो यहाँ पे मंडे को मार अगर एग्जिट पोल में अगर आपको बीजेपी सरकार का रिजल्ट अच्छा दिख रहा है तो डेफिनेटली मंडे को मार्केट गैप अप ओपन हो सकता है, प्रोबेबिलिटी हो ही सकता है, क्या पता नहीं। लेकिन अगर मार्केट को अगर न्यूज़ पसंद आ गई दोस्तों, न्यूज़ बेस्ड मार्केट अगर काम करना चाहता है तो एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है अगले हफ्ते, तो उसी हिसाब से हमें प्रिपेयर रहना है। तो यहाँ पे पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे जाते हैं दोस्तों और कल के लिए एनालिसिस करते हैं। ओके, इंट्राडे के हिसाब से देखोगे दोस्तों तो आज का जो लो है twenty two thousand four hundred है, twenty two thousand four hundred. और हमें अगर ट्रेंड मतलब मार्केट का अगर ट्रेंड चेंज होना है तो कैसे काम करना चाहिए मार्केट ने, इसके लिए एक घंटे के टाइम फ्रेम पे जाते हैं। यहाँ पे देखिए अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल वापस हो चुका है twenty two thousand six hundred. Nifty ने twenty two thousand six hundred अगर क्रॉस कर दिया है दोस्तों तो यहाँ पे एक अच्छी, यहाँ पे एक घंटे का क्लोजिंग चाहिए हमें, और उसके बाद वापस twenty two thousand eight hundred आ सकता है, जो कि प्रीवियस रेजिस्टेंस था और अभी भी वो रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आ, पहला अगर एक घंटे के टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको देखना है तो आपको क्या करना है, निफ्टी अगर यहाँ पे मंडे कल फ्लैट ओपन होता है, ओके, निफ्टी फ्लैट ओपन होता है, ऊपर के साइड निकलता है, तो twenty two thousand six hundred के ऊपर हमें एक अच्छी क्लोजिंग चाहिए twenty two thousand eight hundred के लिए। तो अभी इंट्राडे में देख लेते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से, एक सेकेंड। ओके, अभी यहाँ पे क्लोजिंग अलग दिखा रही है और डेली कैंडल पे अलग दिखा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। यहाँ पे एक अभी आपके लिए रेजिस्टेंस हो चुका है twenty two thousand six hundred, और एक सपोर्ट के तरह आपको देखना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच लेनी है इस लेवल पे। ओके, एक सपोर्ट की तरह काम करेगा और दूसरा हमारे लिए सपोर्ट है twenty two thousand four hundred की तरह। ओके दोस्तों, इन केस अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होता है और ऊपर के साइड निकलता है तो ये जो जोन है ये नो ट्रेडिंग जोन है, इसके बीच में आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। Twenty two thousand five hundred से लेके सिक्स हंड्रेड के बीच में कुछ भी नहीं करना है। इन केस अगर निफ्टी फ्लैट ओपन हो के ऊपर निकलता है और twenty two thousand six hundred के ऊपर अगर आधा घंटा निफ्टी टाइम स्पेंड करता है, आधा घंटा, अगर आधा घंटा भी कर देता है तो अच्छा है, और एक ग्रीन कैंडल क्लोज होनी चाहिए। तो डेफिनेटली हम यहाँ पे क्या, क्या करेंगे, वापस twenty two thousand six hundred के आसपास कॉल की अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे और वहाँ से हमारा टारगेट रहेगा दोस्तों फर्स्ट टारगेट रहेगा twenty two thousand seven hundred, twenty two thousand seven hundred हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा और सेकंड टारगेट हमारा twenty two thousand eight hundred रहेगा। तो आपको लेवल्स ड्रॉ कर लेना है दोस्तों। आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको लेवल्स ड्रॉ करके देता हूँ। फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा यहाँ पे, एक सेकेंड, ओके क्या हो गया, थोड़ा सिस्टम आज स्लो है, इसको थोड़ा मैं यहाँ पे लेता हूँ। ओके, यहाँ पे आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस लेवल पे। Okay, twenty two thousand seven hundred हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। कैसे हिसाब से, किस हिसाब से अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होता है और ऊपर के साइड निकलता है, यहाँ पे आधा घंटा टाइम स्पेंड करके क्लोजिंग दे देता है twenty two thousand six hundred के ऊपर, तो हम यहाँ पे डेफिनेटली कॉल में बैठ जाएंगे। वहाँ से first target twenty two thousand seven hundred और twenty two thousand eight hundred हमारा सेकंड टारगेट रहेगा। ये दो टारगेट्स लेके हम चलेंगे निफ्टी में। दोस्तों इन केस अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होता है और नीचे के साइड निकलता है, वापस twenty two thousand five hundred break कर देता है, अभी यहाँ पे क्लोजिंग इधर दिखा रही है उस हिसाब से बता रहा हूँ दोस्तों। Okay, twenty two thousand five hundred यहाँ पे अगर क्लोज हो जाता है नीचे और यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज हो जाता है twenty two thousand five hundred के नीचे, for example twenty two thousand four eighty के आसपास फिफ्टीन मिनट कैंडल क्लोज हो जाता है, तो दोस्तों यहाँ पे हम पुट में पोजीशन बना लेंगे। वहाँ से हमारा वापस eighty to ninety point target रहेगा twenty two thousand four hundred और second target twenty two thousand three fifty तक रहेगा। तो यहाँ से डेढ़ सौ पॉइंट और यहाँ से पचास साठ पॉइंट हमें टारगेट मिल सकता है। दोस्तों इनकेस अगर निफ्टी गैप डाउन ओपन होता है और इसी लेवल के नीचे ओपन होता है twenty two thousand five hundred के नीचे और पहले पंद्रह मिनट का कैंडल इसी लेवल के नीचे क्लोज हो जाता है, तो दोस्तों डेफिनेटली हम यहाँ पे पुट में बैठ जाएंगे। टारगेट हमारा वही रहेगा twenty two thousand four hundred और twenty two thousand three fifty तक हमारा दो टारगेट्स हमारे रहेंगे। दोस्तों इनके अगर निफ्टी गैप अप ओपन होता है और twenty two thousand six hundred के ऊपर पहले आधा घंटा कैंडल क्लोज देता है, तो उसी हिसाब से हमारा टारगेट रहेगा twenty two thousand seven hundred और twenty two thousand eight hundred. ये दो टारगेट्स हम लेके चलेंगे, उसी हिसाब से हम काम करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हाईली चांसेस है। क्यों दोस्तों, हमेशा बोलता हूँ, अगर मार्केट के स्ट्रक्चर के हिसाब से देखोगे तो वन वे फॉल नहीं देखने को मिलेगा और वन वे रैली देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं बाउंस देखने को मिल सकता है कल के दिन या मंडे ट्यूसडे के दिन। अगर मंडे ट्यूसडे को डेफिनेटली अगर बड़े प्लेयर्स मतलब ये सोच समझ के चल रहे कि बीजेपी का गवर्नमेंट आ सकता है, तो डेफिनेटली कल वापस सेलिंग लाया जा सकता है कल के दिन, क्योंकि रिटेलर को जितना बाहर निकाल सकते हो वो निकालने के ट्राई करेंगे और कल के दिन सेलिंग लाया जा सकता है। और मंडे ट्यूसडे और वेनसडे अगला पूरा वीक एक अच्छा बाउंस देखने को मिल सकता है। तो उसी हिसाब से आपको ट्रेड प्लान करना है और उसी हिसाब से आपको लाइव मार्केट में काम करना है। दोस्तों बैंक निफ्टी का देख लेते हैं, बैंक निफ्टी का क्या व्यू बन के आ रहा है।
एक घंटे के टाइम फ्रेम के हिसाब से देखते हैं दोस्तों। ओके, यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी एक अच्छा अच्छा पॉजिटिव मूड में है, क्योंकि निफ्टी निगेटिव में क्लोज हो रहा है लेकिन बैंक निफ्टी प्लस में क्लोज हो रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दोनों अपोजिट काम कर रहे हैं, क्योंकि वो ज़्यादातर होता नहीं क्योंकि दोनों साथ में काम करते हैं, लेकिन होता है कभी कभी होता है। बहुत टाइम मैंने देखा है अगर निफ्टी निगेटिव में है तो बैंक निफ्टी प्लस में क्लोज हो रहा है, वो ऐसा कुछ आ, ये नहीं है। लेकिन मोस्ट सेवेंटी टू एटी परसेंट अगर आप देखोगे तो दोनों साथ में काम करते हैं। यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहले जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस था forty eight thousand two hundred का, मैंने बहुत बहुत बार लास्ट वीडियोस में आपको बताया कि अगर ये लेवल ब्रेक होता है दोस्तों तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हमें दो तीन टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। First target forty eight thousand seven hundred का बताया था दोस्तों, वो भी मिल गया। उसके बाद forty nine thousand five hundred का भी बताया था, वो भी मिल गया। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, इस लेवल पे जाने के बाद कहीं ना कहीं वापस सेलिंग आ गई और यहाँ पे रिटेस्ट करके ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे एक अच्छा बैंक निफ्टी में पॉजिटिव ट्रेंड तो दिख रहा है, लेकिन कितना सस्टेन करेगा वो देखते हैं। यहाँ पे देखिए, मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि बैंक निफ्टी में फोर्टी नाइन थाउजेंड का एक अच्छा सपोर्ट है, अगर ये ब्रेक होता है तो वापस forty eight thousand two hundred की तरफ आ सकता है। तो बैंक निफ्टी ने क्या किया, कल के दिन कल के दिन अगर आप देखोगे तो गैप डाउन ओपनिंग दिया, वहाँ से एक अच्छा फॉल देखने को मिला। वापस आज के दिन अगर आप देखोगे तो पहले पंद्रह मिनट का कैंडल बहुत ही बड़ा ग्रीन बना, लेकिन वहाँ से एक रेंज में ही पूरा दिन काम किया। अभी कल के लिए देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी कैसे काम कर सकता है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि बैंक बैंक निफ्टी का हम ब्रीफली देखते हैं तो उस हिसाब से देखेंगे। बैंक निफ्टी में कॉल में आपको बैठना है फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर। अगर फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर आधा एक घंटा अगर सस्टेन हो जाता है बैंक निफ्टी तो हम यहाँ पे कॉल में बैठ जाएंगे। वहाँ से टारगेट आपका forty nine thousand six hundred, छः सौ पॉइंट और फिफ्टी थाउजेंड तक भी आपको टारगेट मिल सकता है बैंक निफ्टी में। दोस्तों डाउन साइड में आपको कब बैठना है, डाउन साइड में आपको बताना बता देता हूँ मैं अभी। डाउन साइड में हम सिर्फ forty eight thousand five hundred के नीचे ही बैठेंगे। ये जो जोन है नो ट्रेडिंग जोन है फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का। जो अच्छा प्रॉफिट बनाना चाहते हैं उनको पेशेंस के साथ वेट करना है, इसीलिए नो ट्रेडिंग जोन है। पुट में आपको सिर्फ बैठना है forty eight thousand five hundred के नीचे और कॉल में आपको बैठना है फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर। तो ये दो लेवल्स याद रखें और उसी हिसाब से बैंक निफ्टी में काम कीजिए। दोस्तों यहाँ पे अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you, thank you for watching.